हेलो दोस्तों, मुझे पता है कि चाय में चीनी ज़्यादा पड़ गया है तो कोई बात नहीं, मैं तीन ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसके द्वारा चाय में चीनी ज़्यादा हो गया हो तो आप कम कर सकते हैं। हाँ, ये भी बताएंगे कि चीनी के जगह पर आप क्या-क्या चीज़ डाल सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं नीरज, Hindi Cooking Bihar में आपका स्वागत है। होता क्या है, घर में मेहमान आए हुए हों, आप चाय बनाने के लिए जाएं और चीनी गलती से ज्यादा पड़ जाता है तो आप उसे फेंक देते हैं। तो इससे बचने का पहला तरीका है दूध। जी हाँ, दूध से आप चाय में चीनी ज्यादा पड़ गया हो तो उसे आप कम कर सकते हैं। तो करना क्या है, उबलते हुए चाय में अगर आप दूध डालते हैं तो मिठास कम होगा ही, इसके साथ साथ जितना ज्यादा दूध डालेंगे उतना मिठास कम होगा। तो फाइनली अब चलते हैं दूसरा तरीका की ओर। तो दूसरा तरीका है पानी। तो गाइज, पानी से भी आप चाय में मिठास को कम कर सकते हैं। करना क्या है, उबलते हुए चाय में अगर आप पानी डालते हैं तो मिठास कम हो जाता है और जितना ज्यादा पानी डालेंगे उतना ज्यादा कम मिठास होगा। तो गाइज अब चलते हैं तीसरा तरीका की ओर। तो गाइज तीसरा तरीका है नमक। जी हाँ, नमक से भी आप चाय में चीनी को कम कर सकते हैं। करना क्या है, उबलते हुए चाय में आधी छोटी चम्मच से कम अगर नमक डालते हैं, चाय के अनुसार से ही नमक को डालेंगे, नमक को ज्यादा भी नहीं डालना है, नहीं तो चाय खराब भी हो सकती है। इतना सब कुछ हो जाने के बाद आपको एक चीज और जान लेना है, जो कि चीनी के जगह पर आप क्या-क्या चीज यूज कर सकते हैं जिससे मिठास थोड़ा नॉर्मल रहे
और शरीर के लिए भी लाभदायक हो।
तो फाइनली गाइस, चीनी के जगह पर आप चार ऐसा चीज डाल सकते हो जिसके द्वारा चाय बनाने में आसानी हो। तो सबसे पहला नंबर है गुड़। गुड़ के माध्यम से अगर आप चाय बनाते हो तो बहुत ही ज्यादा मस्त और स्वस्थ होता है शरीर। तो फाइनली दूसरा है ये शहद। शहद के माध्यम से भी अगर आप चाय बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया रहता है। और चीनी की जगह पर तीसरा चीज है ये कोकोनट शुगर। इसका कोकोनट शुगर है जो आसानी से बाजार में मिलता है। तो फाइनली इसके द्वारा भी आप चाय को बना सकते हैं। और चौथा है ये किशमिश। अगर चाय या कॉफी में अगर किशमिश का यूज करते हो तो बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है और सेहत के लिए भी फायदेमंद होता है। तो फाइनली गाइज, कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिए। और हाँ, कोई भी रेसिपी बनाना हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आज के लिए बस यहीं तक। Thank you for watching this video.